बहुत से लोगों को खाने के साथ साथ पानी पीने की आदत होती है। बिना पानी पिए कुछ लोगों से खाना निगला ही नहीं जाता। खाने के बीच में एक दो घूंट पानी पीने में कोई बुराई नहीं होती है। हालांकि माना जाता है कि खाने के बीच में बहुत सारा पानी पीना अच्छा नहीं होता है। भले ही पानी खाने को पचाने में मदद करता है, लेकिन खाना खाते समय पानी पीने से इसका उल्टा असर पड़ सकता है। ऐसा माना जाता है कि खाना खाते समय पानी जैसे तरल पदार्थों का सेवन करने से पाचन क्रिया पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है। इसके अलावा आपको कई तरह की स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का भी सामना करना पड़ सकता है। एक्सपर्ट्स के अनुसार खाना खाने से 30 मिनट पहले और 30 मिनट बाद एक गिलास पानी पीना चाहिए। पाचन के दौरान पेट में मौजूद एसिड हमारी ओर से खाए जाने वाले खाने को तोड़ने में मदद करता है, लेकिन जब आप खाने के साथ पानी पीते हैं तो यह आपके पेट के एसिड को पतला कर देता है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इससे पाचन पर बुरा असर पड़ता है और खाना पेट के एसिड और एंजाइम्स के संपर्क में बहुत कम समय तक के लिए रहता है। आइए जानते हैं इस बारे में विस्तार से। ऐसा माना जाता है कि खाने के साथ पानी पीने से पाचन पर काफ़ी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। खाने के दौरान पानी पीने से खाना सही से टूटता नहीं है और उसका अवशोषण अच्छे से नहीं हो पाता है। हालांकि इसके अलावा कई स्टडीज से यह भी पता चला है कि खाने के दौरान और बाद में पानी पीने से पाचन पर कोई असर नहीं पड़ता है। बहुत से लोगों का मानना है कि खाना खाते समय पानी पीने से एसिडिटी की समस्या होती है। हालांकि इस बात की कोई पुख्ता जानकारी अभी तक हासिल नहीं हो पाई है। ऐसे में ये पता लगाना काफ़ी मुश्किल है कि खाना खाते समय पानी पीने से एसिडिटी की समस्या होती है या नहीं।